ये क्या काट गया रे? यही लगता है साला। क्या करूँ, बहुत दर्द हो रहा है यार। अरे ये ये क्या हो रहा है? उंगली में से दाढ़ी, अरे खुजली होने लग गई है तो एकदम। दीवार के साथ थोड़ा घीस लेता हूँ तो खुजली कम हो जाए। ओ तेरी, ये तो चिपक गया। अरे वाह, अरे अरे वाह, अरे ये तो एकदम मकड़ी सा फीलिंग आ रहा है। वाह मजा आ रहा है। अरे चलो छत पे ही निकल लेता हूँ ऐसे धीरे से लपक के, मजा आ गया। चलो ये छत पे तो पहुंच गया, अब कलकत्ते सादा पान खा के आता हूँ। ये कलाई में गुदगुदी क्यों हो रही है? लगता है साला कुछ निकलने वाला है अंदर से। ये हवा में क्या लटक रहा है? चलो उसको फोड़ डालता हूँ मैं। हम्म, वाह। हम्म, चल निकाल। हैरी पॉटर काम नहीं कर रहा। नागराज, जय माहिष्मती, बाबा जी का ठुल्लू, नरेंद्र मोदी, मोदी मोदी नरेंद्र मोदी, केजरीवाल। अरे वाह, हम्म, केजरीवाल, साला निशान नहीं लग रहा। हम्म, केजरीवाल, या चिपक गया।
हे गाइस, तो यार कैसे हो आप सभी लोग और आपका स्वागत है Super Madness की एक और नई वीडियो में। तो यार Spiderman no way home को रिलीज हुए लगभग दो ढाई महीने हो चुके हैं, लेकिन अभी भी Spiderman no way home के कुछ ऐसे सवाल है जिनका जवाब अभी तक हमें नहीं मिला। जैसे Spiderman no way home खत्म होने के बाद जब सब भूल जाते कि पीटर पार्कर ही स्पाइडरमैन है, तो उसके सारे फिजिकल और डिजिटल एविडेंस की पीटर पार्कर ही स्पाइडरमैन है उन सब का क्या हुआ, या फिर नेड ने डॉक्टर स्ट्रेंज का पोर्टल कैसे खोला, या फिर स्पाइडरमैन ने लास्ट में नया सूट क्यों बनाया। तो हाँ, इन्हीं सब सवालों के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे, तो इसलिए वीडियो को एंड तक देखना ताकि आप कुछ मिस ना कर दो। और हाँ, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर देना, मैं ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस लाता रहता हूँ। तो अब ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते और जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं।
You're a superhero.
तो यार सबसे पहले बात करते हैं कि स्पाइडरमैन ने नया सूट क्यों बनाया। तो जैसा आपको पता ही होगा कि Spiderman no way home की एंडिंग में हमें टॉम हॉलैंड के स्पाइडरमैन का नया सूट देखने को मिलता है और इसी के साथ स्पाइडरमैन के एमसीयू में पहली ट्रायोलॉजी भी खत्म हो जाती है, जिसका मतलब अब ये टॉम हॉलैंड के स्पाइडरमैन के लिए एक नई शुरुआत है, बिना किसी फैमिली और बिना किसी फ्रेंड के साथ, और ना ही कोई पीटर पार्कर को जानता है। और इसी फ्रेश न्यू स्टार्ट के लिए पीटर पार्कर को एक नया सूट भी चाहिए होगा, जिसकी वजह से वो नया सूट बनाता है। और ये सूट खुद पीटर पार्कर ने अपने लिए बनाया है, जिसका मतलब कैप्टन अमेरिका सिविल वॉर के बाद ये पहली बार है कि पीटर पार्कर अपने खुद के लिए सूट बना रहा है।
लेकिन इससे एक कंफ्यूजन और आता है कि क्योंकि स्पाइडरमैन इतने टाइम से एमसीयू में था और उसको स्टार्क इंडस्ट्रीज की तरफ से बहुत सारे सूट्स भी मिले होंगे जो कि स्टार्क टेक्नोलॉजी से बने हुए, तो ऐसा हो सकता है कि डॉक्टर स्ट्रेंज के स्पेल की वजह से पीटर पार्कर के सारे रिकॉर्ड भी मिट गए हो, जिसकी वजह से अब वो स्टार्क टेक को यूज नहीं कर सकता है। और जब Spiderman no way home की एंडिंग में पीटर पार्कर नया सूट पहन के बाहर निकलता है, ये चीज हमें बताती है कि एमसीयू में पीटर पार्कर का फर्स्ट कैरेक्टर आर्क एंड हो चुका है और अब उसे सब कुछ खुद ही करना है, क्योंकि पहले उसके पास स्टार्क टेक्नोलॉजी थी जिसकी वजह से उसके पास बहुत सारे सूट्स थे, लेकिन अब उसके पास खुद का एक ही सूट है। और स्पाइडरमैन होम कमिंग में टोनी ने पीटर से कहा भी था कि
Stand, please, this is all I have. I'm nothing without this suit.
If you're nothing without this suit, then you shouldn't have it, okay?
जिसके बाद से पीटर लगातार इम्प्रूवमेंट की कोशिश करता रहा है और अब हमें फाइनली एमसीयू में आगे आने वाली मूवीज में ऐसा स्पाइडरमैन देखने को मिलेगा जैसा हम शुरू से देखना चाहते थे, जो कि ज्यादा रिस्पॉन्सिबल होगा और किसी पे डिपेंडेंट नहीं होगा और सारी चीज खुद से करेगा।
You have power. And with great power, there must also come great responsibility. Hmm?
तो यार अब बात करते हैं कि पीटर पार्कर के डिजिटल और फिजिकल एविडेंस जो कि बताते हैं कि स्पाइडरमैन ही पीटर पार्कर है, उन सब का आखिरकार हुआ क्या। तो यार Spiderman no way home के लास्ट में जब डॉक्टर स्ट्रेंज स्पेल कास्ट करते हैं तब डॉक्टर स्ट्रेंज ने कहा था कि इस स्पेल के कास्ट करने के बाद सब पीटर की आइडेंटिटी भूल जाएंगे, किसी को भी नहीं याद रहेगा कि पीटर पार्कर ही स्पाइडरमैन है। मतलब सब लोगों की मेमोरी से ये हट जाएगा कि पीटर पार्कर ही स्पाइडरमैन है। लेकिन मेमोरी एक अलग बात होती है और हार्ड एविडेंस एक अलग बात होती है। मतलब जब स्पाइडरमैन की आइडेंटिटी रिवील हुई थी तब सारे न्यूज़पेपर ने ये फ्रंट पेज पर छापा था कि पीटर पार्कर ही स्पाइडरमैन है और इसी के साथ ही बहुत सारे टीवी शोज पर भी ये न्यूज ब्रॉडकास्ट हुई थी कि पीटर पार्कर ही स्पाइडरमैन है। तो वो सारी टेलीविजन क्लिप्स और वो सारे न्यूज़पेपर उन सब का क्या हुआ डॉक्टर स्ट्रेंज के स्पेल कास्ट करने के बाद। तो ऐसा हो सकता है कि वो सारे फिजिकल और डिजिटल एविडेंस ब्लैंक हो गए हो, मतलब एकदम खाली हो गए हो, उसमें कुछ हो ही नहीं डॉक्टर स्ट्रेंज के स्पेल की वजह से। क्योंकि ऐसा ही कॉमिक्स में भी हुआ था जब डेयरडेविल ने अपनी आइडेंटिटी सबके मेमोरी से इरेज कर दी थी, तो यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही हो सकता है। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि वो सारे एविडेंसेस किसी और कंटेंट से चेंज हो गए हो, मतलब जिस न्यूज़पेपर में स्पाइडरमैन की आइडेंटिटी रिवील होने की न्यूज छपी हो उसमें कोई और न्यूज आ गई हो और ऐसे ही बाकी सारे एविडेंस के साथ भी हुआ हो, सब बदल गए हो। तो अब बात करते हैं कि स्पाइडरमैन के दोस्त नेड ने डॉक्टर स्ट्रेंज का पोर्टल कैसे खोल दिया। तो हमने Spiderman no way home में नेड को डॉक्टर स्ट्रेंज वाला पोर्टल खोलते हुए तो देखा ही है, और ऐसा तो है नहीं कि आप किसी को भी डॉक्टर स्ट्रेंज के जादुई सामान दे दोगे और वो उसको यूज कर ले, क्योंकि ये स्टार्क टेक तो है नहीं कि इसको कोई भी यूज कर ले। और ये भी क्लियर है कि डॉक्टर स्ट्रेंज ने उस अंगूठी पर ऐसा कुछ नहीं किया था जिससे नेड वो पोर्टल खोल पाए, क्योंकि अगर ऐसा होता तो स्पाइडरमैन या एमजे से भी गलती से पोर्टल खुल सकता था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, जिसका मतलब नेड के पास कुछ नेचुरल सॉर्चरर स्किल्स है।
और सॉर्चरर स्किल सीखना कोई आसान काम तो है नहीं। आप डॉक्टर स्ट्रेंज को ही देख सकते हो। 2016 वाली डॉक्टर स्ट्रेंज मूवी में डॉक्टर स्ट्रेंज को बहुत मेहनत करनी पड़ी थी एक सॉर्चरर बनने के लिए। तो हाँ, ऐसा हो सकता है कि मार्वल अभी हमें यह ऐसा इसलिए दिखा रहा हो क्योंकि आगे जाकर फ्यूचर में नेड के लिए कुछ अलग ही रखा हो मार्वल ने। शायद आगे जाके नेड भी एक सॉर्चरर बन जाए या फिर कुछ और, क्योंकि जैसा हमें पता ही है मार्वल वाले कुछ भी कर सकते हैं, उनका कोई भरोसा नहीं।
मार्वल वाले बहुत खतरनाक है।
और हाँ, अगर आपको जानना है कि ऐसी कौन सी नई और अलग अलग सुपर हीरो टीम्स है जो कि मार्वल फ्यूचर में एमसीयू में इंट्रोड्यूस करने वाला है, तो उस पर मैंने एक वीडियो बनाया है और अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा हो तो ऊपर लिंक फ्लैश हो रही होगी, जाकर देख सकते हो। बहुत ही अमेजिंग वीडियो है वो। और हाँ, INSTAGRAM पर भी मैं ऐसे ही मार्वल, डीसी और अलग अलग सुपर हीरोज और मूवीज को लेकर मस्त मस्त चीजें डालता रहता हूँ, तो वहाँ पर जाकर भी फॉलो कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी। तो अब इस वीडियो को यही एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना और कमेंट करके जरूर बताना कि अगली वीडियो आपको किस पर चाहिए, मैं उस पर वीडियो जरूर बनाऊंगा। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर देना। तो इसी के साथ मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।